हेलो, नमस्कार, वणक्कम। My name is T S Sudhir and you are watching your own digital classroom study with Sudhir. आज हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में Abhisara the Tryst, जिसकी काफी दिनों से आप लोग मांग कर रहे थे। ये पहली कविता है आपकी Rhapsody किताब में ISC 11वीं कक्षा के छात्रों के लिए। कितनी बढ़िया हिंदी मैं बोल रहा हूं। ओके, इसमें दो प्रमुख पात्र हैं। एक तो है उपगुप्ता जो कि एक बुद्धिस्ट साधु है, और दूसरी है Vasavadatta who is a dancing girl. That's a phrase used in your text and that's a phrase I would suggest you should also use in your answers as far as this poem is concerned. Now, जहां तक गुरुदेव Rabindranath Tagore का सवाल है, उनको 1913 में उनकी जो गीतांजलि, जो उनकी कविताओं की एक तरह से कलेक्शन थी, उसके लिए नोबेल प्राइज मिला था for literature. He was the first non European to be awarded the prize. जहां तक इस कविता का सवाल है Abhisara the Tryst, that celebrates the beauty of nature. तो इसमें आप पा-, पाएंगे कि काफी वर्णन, काफी डिटेल में वर्णन किया गया है, जिस तरह का वातावरण है, जिस तरह के पेड़ हैं, जिस तरह के फूल हैं, जिस तरह की, अ, चांदनी की रोशनी है या रोशनी नहीं है, उन सभी बातों का काफी डिटेल में वर्णन किया गया है, डिस्क्रिप्शन किया गया है। दूसरा मेजर थीम है the theme of pure love, कि किस तरह का एक स्नेह, एक प्रेम दो लोगों के बीच में हो सकता है और उसमें अंतर क्या है और किस तरह का ट्रांसफॉर्मेशन इस कविता के पैसेज में होता है, क्योंकि इस कविता में बेसिकली इन दो लवर्स के बीच में दो मीटिंग्स होती हैं। Okay, and they are not like typical lovers also. तो, अ, अ, उनके बीच में दो मीटिंग होती हैं। जो the tryst का मतलब है, the tryst itself means rendezvous. Rendezvous, uh, in fact आपको मैं स्पेलिंग बता दूं because, uh, the tryst का मतलब है rendezvous. This is rendezvous, this is the spelling, but it is pronounced as rendezvous. Okay, now, uh, जहां तक उपगुप्ता का सवाल है, who is the first character out here? Now, as I said, he is a disciple of Lord Buddha. And जहां तक सेल्फलेसनेस, इन पे इसमें काफी सारे ऐसे वर्ड्स हैं जिसको कि, जिसके बारे में आपको पूरी तरह से जानना, uh, जरूरी है। Okay, uh, selflessness, sacrifice, self denial, righteousness, यानी कि ये सभी बातें, ये सारे जो गुण हैं वो उपगुप्ता में मौजूद हैं। सो, आपको इन सभी वर्ड्स का इस्तेमाल, एडजेक्टिव्स का इस्तेमाल उनके कैरेक्टर स्केच हो या अगर उनके रिलेशनशिप के बारे में प्रश्न पूछा जाए या किस तरह की इमेजरी का इस्तेमाल किया गया है टैगोर द्वारा इस कविता में, उसका, उसके बारे में प्रश्न पूछा जाए, तो आपको ये सारे एडजेक्टिव्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा जब भी आप उपगुप्ता की बात कर रहे हैं। जहां तक वासवदत्ता का सवाल है, she is obviously very beautiful. She is also, एक फ्रेज है यहां पर, drunk on the wine of her youth, यानी कि उसको अपनी जो सुंदरता है उस पर एक तरह का काफी घमंड भी है, उसको मालूम है कि वो काफी सुंदर है और उसको उस बात का काफी गर्व है। ओके, ये पोएम का सेटिंग कहां पर है? सेटिंग है मथुरा में, जो कि उत्तर प्रदेश में एक शहर है और वहां पर काफी बुद्धिस्ट कल्चर भी काफी रहता है, इसलिए ये पूरी सेटिंग मथुरा में की गई है। और ये बेसिकली दो इवेंट्स की बात करता है। पहला इवेंट होता है अगस्त के महीने में, राइट? दूसरा इवेंट होता है उससे अगले साल अप्रैल के महीने में। इन दो घटनाओं के बारे में इस कविता में डिस्क्रिप्शन किया गया है। ओके, तो पहले हम शुरू कर देते हैं। कहानी क्या बताओ, कहानी सिंपल है, तो जब शुरू करते हैं उसके साथ साथ ही बताते रहेंगे। Meaning of the title, as I said, uh, Abhisara means meeting, tryst means appointment. Abhisara means meeting, tryst means appointment. Tryst with destiny आपने भाषण के बारे में सुना होगा जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अगस्त 14-15 1947 में दिया था पार्लियामेंट हाउस के अंदर। So tryst with destiny, that was an appointment with destiny for the country. Similarly here you are talking about an appointment and a meeting. Okay, now जहां तक थीम्स का सवाल है, you have the themes of love, you have the themes of spirituality, जिसकी भी मैं बात करूंगा जैसे मैं पोएम का एक्सप्लेनेशन देता रहूंगा, नेचर जैसे मैंने बताया, और दूसरा kindness and compassion. Okay, now पहले लाइन में देखते हैं, Upagupta the disciple of Buddha, Lord Buddha, lay asleep on the dusty ground of city wall of Mathura. The lamps were all out, पूरा अंधेरा था, रात का समय था, तो पूरे लाइट्स नहीं थे, सारे सारे दरवाजे बंद थे because it was the night time, and the stars were all hidden by the murky sky of August, क्योंकि बारिश का महीना था, मानसून का महीना था, so it is a sense of quiet. Okay, पूरी चुप्पी थी वहां पर। और दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट है, it is the murky, murky मतलब dark and gloomy. Okay, it is a gloomy kind of a weather because बारिश के मौसम में एक तरह से थोड़ा डार्क एंड ग्लूमी था। उसी समय पर वासवदत्ता वहां पर जाती है, आती है, और क्योंकि वहां पर पूरा अंधेरा है और उपगुप्ता जमीन पर लेटे हुए हैं, वो उनको देखती नहीं है, और उसके पैर जिस पर की बालियां हैं, ओके, जिस पर की बालियां हैं, वे छूती हैं उपगुप्ता को। At his chest, they touch Upagupta's chest by mistake because she doesn't uh, realize that he is sleeping there. Okay, so that is uh, how the first meeting takes place. Okay. देखूं मैं तुझे या देखूं कुदरत के नजारे, मुश्किलों में है ये दिल मेरा। मैं उस दिन से सोच रहा हूं ये बालियां के बारे में एक गाना था, याद नहीं आ रहा था।
चांदी सौ का हिलो, मेरे दिल का सोना भी खरा। This is also a very romantic song. मेरी चांद बालियां, ए होठों पे ये गालियां। Okay, let's get back to work. So the stars were hidden by the clouds of the sky. Okay, बादल थे तो सितारे भी नहीं चमक रहे थे, and it was a very dark and gloomy kind of an atmosphere in the month of August. सोचने का मौका न दिया, हाय मैं तो तेरे पीछे हो लिया। गाने में ज्यादा मजा आता है या पढ़ने में ज्यादा मजा आता है? ओके, सो उपगुप्ता चौंक के उठ जाते हैं। Okay, he woke up startled. Startled का मतलब थोड़े से चौंक जाते हैं। Okay, and the light from the woman's lamp. Now because it was dark, she was carrying a lamp. It struck his forgiving eyes. Forgiving eyes is important because उसे पता चलता है, हालांकि उनको नींद से जगा दिया, ऐसा नहीं था उनके मन में क्रोध था, उनकी आंखों में किसी तरह का गुस्सा नहीं झलक रहा था। And he was kind of having forgiving eyes, यानी कि ओके मेरे को जगा दिया, नो प्रॉब्लम, तुम्हारा पैर मेरे ऊपर लगा, no problem, but it's okay. It was forgiving eyes. So that's the first indication that we have about Upagupta, that he is a kind-hearted kind of a person. Okay. It was the dancing girl starred with jewels clouded with it. Now यहां पर आपको उपगुप्ता के बारे में उसका फिजिकल डिस्क्रिप्शन आपको दिया जाता है। It was the dancing girl, उसके ऊपर काफी सारे सोने के जेवरात वगैरह पहने हुए थे। She was wearing a pale blue mantle. Okay, a pale blue mantle. A mantle is a loose sleeveless garment worn, worn over the clothes by women. जो कपड़े पहनते थे उसके ऊपर एक आउटर गारमेंट पहनते थे जिसको कि मैंटल कहा जाता था। Drunk with the wine of youth, this इसी का मैंने अभी आपको जिक्र किया था, that she was drunk with the wine of youth, कि उसकी जो उसका जो I mean बोलने में थोड़ा चीप लगता है, जवानी थी, ओके, उसकी जवानी को लेकर she was kind of very proud of the fact that she is so young and she's also obviously very beautiful. Okay, so there was such some such thing about her physical beauty that she was extremely proud of. उसने अपने लैंप को नीचे किया and saw the young face of who? Upagupta, austerely beautiful. So he is also extremely handsome, but the difference out here is that he's austere. Austere means someone who is extremely simple. There is some kind of, Hindi में बोलते हैं ना, उसके मुंह पर काफी तेज था. You know, there was a sense of enlightenment which comes from, you know, being very spiritually, uh, inclined. He's very spiritually inclined. Lord Buddha ka disciple tha. So obviously there was a sense of enlightenment out here. Okay, so that was what. So her beauty is that of the physical beauty. His beauty is more of the spiritual kind of beauty. Okay, his beauty is more of the spiritual kind of beauty.
He says, forgive me young, uh, she says, forgive me young ascetic, ascetic मतलब साधु, graciously come to my house, मेरे घर पे आओ, because ये जो मिट्टी वाली जमीन है ये तुम्हारे लिए एक कंफर्टेबल बिस्तर नहीं है, it cannot be the place where you can sleep. The ascetic answered, woman go on your way, अपने रास्ते निकल जाओ, when the time is ripe, जब समय ठीक होगा मैं खुद तुम्हारे पास आऊंगा। Now this line is very important, इससे इसके ऊपर आपसे 5 मार्क का या इवन 10 मार्क्स का तो नहीं, इस पे 5 मार्क के क्वेश्चंस तो डेफिनेटली आ सकते हैं। अगर इसको लास्ट लाइन से कंबाइन करें तो आपसे 10 मार्क के भी क्वेश्चन इसके ऊपर पूछे जा सकते हैं, तो इसके ऊपर आप आंसर्स जरूर प्रिपेयर करके रखिए, that's very important. Okay, और you can also be part of our fantastic, and that's a course we are very proud of, the Prism Rhapsody course on our SWS app, in which we do it very thoroughly, the entire course, all the 5 chapters and 5 poems which are part, because let me tell you that one thing, इस गलतफहमी में मत रहिए कि ये वाले जो चैप्टर्स हैं, पोएम्स एंड स्टोरीज हैं, ये आपकी 10th क्लास के ट्रेजर ट्रोव जैसे हैं, बिल्कुल नहीं है, जमीन आसमान का अंतर है। I am not trying to say that you know you can not do without help, but what I am saying is they are complex poems. I was preparing the notes for a poem called Strange Meeting, जो कि आपके सिलेबस में 5वां पोएम है। बाप रे बाप, इतना कॉम्प्लेक्स पोएम, इतना कॉम्प्लेक्स पोएम। और मैं काफी रिसर्च करता हूं, बहुत ज्यादा रिसर्च करता हूं। I read lots of British and American websites to get a hang of what the poem is saying. It is such a complex poem. There is a story which is running into 24 pages, The Great Automatic Grammatizator by Roald Dahl. Fascinating story है, but काफी डीप मीनिंग वाली है। तो इस गलतफहमी में मत रहिए कि नो काफी सिंपल रहेगा, जैसे उसमें, अ, हार्ट ऑफ द ट्री था या पेट्रियट था या 9 गोल्ड मेडल्स था, वैसा हो जाएगा, ऐसा नहीं हो पाएगा। ओके, इसमें काफी अंदर डीप जानकारी लेने की जरूरत है, and that's what we try to do. So if you are interested, the Prism Rhapsody course is there, which I am very personally very happy with the way it is shaping up with the kind of content that we are creating. Okay, anyway, otherwise मैं YouTube पे तो मैं पढ़ाई दूंगा। Okay, so he says woman go on your way. Now go on your way का इसके बेसिकली दो मतलब है। एक तो ये फिजिकल वे कि नो कि अपने रास्ते जाओ, अपने घर जाओ। दूसरा मतलब है कि तुम अपना जो मटेरियलिस्टिक परस्यूट है, drunk on the, um, beauty of her youth, you know वही है ना, मैं हमेशा भूल जाता हूं, drunk with the wine of her youth. Okay, drunk with the wine of her youth, जिस तरह के यू नो अपने इसमें वो there is a sense of घमंड इन हर, तुम उसी रास्ते चलती रहो, बिकॉज वो अभी तक स्पिरिचुअल ब्यूटी को एम्ब्रेस करने के लिए तैयार नहीं है। वो अभी भी materialistic pleasures, worldly pleasures of dressing well, of looking rich, wearing a lot of jewelry and feeling proud of her youth, उसी फ्रेम ऑफ माइंड में है। Whereas Upagupta is spiritually very beautiful. He has, and that's what we will realize in the second half of the poem, how that beauty manifests itself. इसमें भी anybody else will say that, ah, घर में आराम से जाके मैं बिस्तर पे सो सकता हूं instead of sleeping on the dusty ground. लेकिन उपगुप्ता वो मानता नहीं है, because Buddhism tells you to lead a very simple and austere life. So he's okay with sleeping on the dusty ground of the city of Mathura and says that when the time is ripe, जब मौका सही होगा, जब समय सही होगा, तभी मैं तुमसे मिलने के लिए आऊंगा। Okay? उसी समय पर, उसी समय पर, आ, उसी समय पर, आ, द पीसफुल नाइट, अभी तक बिल्कुल अंधेरा जो था, नाउ यू सी पर्सोनिफिकेशन का इस्तेमाल टैगोर ने कैसे किया है। Suddenly the black night showed its teeth like a flash of lightning. आप इमेजिन कीजिए, ये विजुअल इमेजरी है, ये इमेजरी का इस्तेमाल, पोएटिक डिवाइस का इस्तेमाल किया है यहां पर कवि ने। पूरा अंधेरा है, उसमें बिजली चमकती है, तो कैसा लगेगा कि पूरा अंधेरा एक तरह का फेस है एंड उसके बीच में जो बिजली चमक रही है, it's like you know showing its teeth. It showed its teeth in a flash of lightning. The storm growled, personification again, जो बादल गरजते हैं, growling of the storm, okay, from the corner of the sky, that's again personification and this is auditory imagery. पहला तो हुआ विजुअल इमेजरी और दूसरा हुआ यहां पर जो ग्राउलिंग साउंड है, that is auditory imagery. और वासवदत्ता डर गई, she trembled in fear. Okay, the branches of the, now यहां पे खत्म हो जाता है अगस्त का मीटिंग। Uh, ये जो वेदर एलिमेंट, नेचर एलिमेंट को इंट्रोड्यूस किया है टैगोर ने बिल्कुल at the end of the first meeting, after he says that you go on your way, is an foreshadowing, which is also a post-poetic device, a foreshadowing of what is likely to come after some time. कि आगे क्या होगा उसकी बात, उसका एक हिंट देने के लिए ये नेचर का एलिमेंट का इस्तेमाल Rabindranath Tagore गुरुदेव ने किया है। Cut to April of next year. The branches of the wayside trees were aching with blossom. यानी कि इतने फूल हैं कि ब्रांचेस को एक तरह से दर्द हो रहा है, एकिंग यानी कि दर्द हो रहा है, the amount of uh, uh, flowers that were there. Gay notes यानी कि joyous notes, lot of happiness of the flute. कहीं पर बांसुरी बज रही है। Again visual imagery immediately followed by auditory imagery. Flute की आवाज आ रही है इन द स्प्रिंग एयर। तो हम बात कर रहे हैं अप्रैल की। उसके बाद ये बताया जाता है कि शहर खाली है। भला खाली क्यों है? उस समय पर खाली इसलिए था क्योंकि लोग सो गए थे रात को। इस समय पर खाली ये है क्योंकि यहाँ पर अभी जो जितने भी मथुरा के नागरिक हैं वो जंगल गए हैं। टू द वुड्स का मतलब है, यहाँ पर जो वुड्स लिखा है इट मीन्स द फॉरेस्ट, क्योंकि फेस्टिवल ऑफ फ्लावर्स है, स्प्रिंग का सीजन है, तो उस समय पर फूलों को एक तरह से सेलिब्रेट करते हैं, तो सब जंगल में गए हैं, जंगल में मंगल। And from the mid sky gaze the full moon on the shadows of the silent town. तो अभी चाँद बाहर है, राइट? और वहाँ पर एक तरह से शैडोज हैं ऑन द साइलेंट टाउन, क्योंकि सभी लोग they have gone to the woods. The young ascetic was walking. Now इस समय रोल रिवर्सल है। पहले वासवदत्ता चल रही थी और उपगुप्ता सो रहे थे, अभी वासवदत्ता कहीं पर लेटी हुई है और उपगुप्ता चल के आ रहे हैं। He was walking in the lonely street, silent town, lonely street, okay, while overhead the love sick koel, कोयल जो चिड़िया है, right? So that was kind of singing out there, and it was singing the love sick songs. Again, love sick matlab because it's also pining for love, unfulfilled desires, longing for the beloved, which is some kind of a metaphor for Upagupta and Vasavdatta. Ki they, the koel is singing songs which kind of indicate ki, you know, we want, I want to be with my beloved. Okay, from the mango branches. Sleepless plaint. Plaint ka matlab hai complaint. Plaint means complaint. Upagupta passed through the city gates and stood at the base of the rampart. Rampart uh, का basically uh, uh, meaning um, रहता है of uh, you know uh, from the ramparts of the fort बोलते हैं ना कि it's like a city walls की बात हो रही है. What woman lay in the shadow of the wall at his feet, struck with the black pestilence, her body spotted with sores, hurriedly driven away from the town. Now उसको smallpox हो गया था. किसको? वासवदत्ता को. Pestilence का मतलब है fatal epidemic disease. And uh, smallpox के पूरे जो पॉक्स आते हैं, जैसे चिकन पॉक्स में होता है, स्मॉल पॉक्स में भी वैसे ही होता है। There are pores all over her body, okay. और उसको मथुरा शहर से बाहर निकाल दिया था क्योंकि ये कंटेजियस डिजीज है, स्प्रेड हो सकता है। तो बाकी नागरिकों को डर था कि ये अगर मथुरा के अंदर रहेगी तो हमको भी ये फैल सकता है, तो उन्होंने उसको मथुरा शहर से ही बाहर कर दिया। So she was on the outskirts of the town. The ascetic sat by her side. Upagupta उसके साथ में बैठा, उसका सर उसने अपने नीज पर रखा और उसके जो लिप्स थे उस, उनको उसको पानी पिलाया ताकि उसके लिप्स बिकम मॉइस्ट, एंड उसके बॉडी पर लेप लगाया। Okay, balm, it could be sandalwood और व्हाटएवर।
Then at that time Vasavadatta asks him कि who are you merciful one? Why merciful? Because he's the only one who's showing her any kind of act of kindness. Because बाकी सभी नागरिकों ने उसको बाहर कर दिया है, right? तड़ीपार कर दिया है, लेकिन ये उसको उसकी देखभाल कर रहा है, उसको छू रहा है। हालांकि smallpox is a contagious disease. So what it shows is empathy. Empathy मतलब दूसरे के लिए किसी तरह की दया। It shows kindness, it shows compassion, it shows understanding, and it shows a lack of fear कि उसको डर नहीं है कि मुझे भी स्मॉल पॉक्स हो सकता है। उसको ये बात का ध्यान है कि उपगुप्ता को कि इस लड़की को, वासवदत्ता को मेरी अभी जरूरत है, somebody needs to take care of this girl. So he's, when she says, who are you merciful one, asked the woman. He says, the time has come for me to visit you and I'm here. The ripe moment, कि अनुकूल समय, the correct moment is here और इसीलिए मैं यहां पर आया हूं. Okay, so he decides that this is the right moment. So you see the contrast. Tab at that time, he did not think she was ready for him. The time had not come for him to visit. He comes when she actually needs him. At this time, she doesn't have anybody. At that time, she had the wealth, she had the beauty, she had the youth. She did not need anybody. At this time, she has lost her wealth. She does not have anybody, and she has lost her beauty because of the pores of smallpox. And she has been thrown out of the city, hurriedly thrown out of the city. So at this time is when she needs him. That's when he believes that the time has come to visit you and I am here. तो मैं यहां पर हूं तुम्हारी देखभाल करने के लिए जब तुमको मेरी जरूरत हो। ओके, वो एक गाना है, you wouldn't have heard this, पूरब और पश्चिम करके एक मूवी थी, 1970s की बात है, मनोज कुमार सायरा बानू। कोई जब तुम्हारा हृदय तोड़ दे, तड़पता हुआ जब कोई छोड़ दे, तब तुम मेरे पास ना प्रिय, मेरा दर खुला है, खुला ही रहेगा तुम्हारे लिए। कोई जब तुम्हारा हृदय तोड़ दे, तड़पता हुआ जब कोई छोड़ दे। टंग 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 टंग। बहुत अच्छा गाना है, it's one of my favourite songs. Okay, Uh, yeah, so that's uh, basically as far as this particular poem is concerned. जैसे मैंने कहा कि you need to kind of prepare yourself with long questions, because इसके लॉन्ग क्वेश्चंस में उस तरह के जो एडजेक्टिव्स जिसका कि मैंने जिक्र किया, you need to understand title of the poem की टाइटल ऑफ द पोएम का क्या मतलब है। जैसे मैंने कहा मीटिंग, अपॉइंटमेंट, और ये ट्रिस्ट का मतलब क्या है, किस तरह के ट्रिस्ट की बात हुई है, about somebody who, who are two different kinds of people. Someone is physically beautiful, the other person is spiritually beautiful. तो उसके बारे में आपको बात करनी पड़ेगी। Then uh, the use of imagery or symbolism in the poem, that's again very important. मैंने काफी जगह पे ये पॉइंट आउट किया है, कौन सा विजुअल इमेजरी है, कौन सा ऑडिटरी इमेजरी है, उन सभी को इंक्लूड करके आप आंसर्स प्रिपेयर कर लीजिए, राइट। देन जो पहली बार है जो उसने कहा है कि when the time is ripe I will come to you, और आखिर में जब बोलता है कि the time has come for me to visit you, इन दोनों का अर्थ क्या है, right. So that is something which is something you need to prepare, that's very important. Okay, पहली मीटिंग और दूसरी मीटिंग में अंतर क्या है, ओके, कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट, उस तरह का प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। That is again something which you should prepare. Okay, और दूसरा एक, एक अम्ब्रेला क्वेश्चन आपसे शायद पूछा जा सकता है कि बुद्धिस्ट कल्चर में, बुद्धिस्ट रिलीजन में एक तरह से सेल्फलेसनेस पर काफी जोर दिया जाता है कि यू नो कि आप अपने बारे में ना सोचें, दूसरों के बारे में सोचें। You show empathy, you show kindness, that is something very important. तो उस कॉन्टेक्स्ट में इस पोएम में किस तरह के ऐसे एलिमेंट हैं जो कि उस बात को सपोर्ट करते हैं, उसको लेकर भी प्रश्न पूछा जा सकता है। So I am just thinking of you know the largely the five six different kinds of questions that can be possibly asked from Abhisara the Tryst. I hope आपको समझ में आ गया होगा एंड uh, मिलते हैं दूसरे एक और पोएम या स्टोरी से के साथ from Prism and Rhapsody. Thank you very much.